नमस्कार, स्वागत है आपका Bihari news में। मैं रत्नसेन भारती। आज हम जानेंगे पंचायतों को कितना मिलता है बजट। Bihar में पंचायत चुनाव को लेकर सरगर्मियां तेज हो गई है। निर्वाचन आयोग से लेकर जनप्रतिनिधियों तक चुनाव की तैयारियों में जुट गए हैं। ऐसे में आइए एक नजर डाल लेते हैं पंचायतों को कितना मिलता है बजट। हमारे देश में तिहत्तरवें संविधान संशोधन लागू होते ही ग्रामीण भारत में पंचायती राज संस्थाओं को का रुझान बढ़ गया था। इसका सबसे बड़ा कारण यह था कि पंचायती राज संस्थाओं को संवैधानिक दर्जा मिलना। आपको बता दें कि वर्तमान में गांव के विकास के लिए पंचायतों को करोड़ों रुपए सरकार देती है। इसके साथ ही गांव के विकास के लिए सरकार द्वारा ग्राम पंचायत स्तर से लेकर जिला परिषद तक की बजट बनाई जाती है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत अनुच्छेद 280 में केंद्र के वित्त आयोग की तर्ज पर भारत के सभी राज्यों में राज्य वित्त आयोग की स्थापना की गई, जिसका उद्देश्य पंचायतों को वित्तीय स्थिति की समीक्षा करना था। पंचायतों के विकास के लिए धन उपलब्ध कराने के लिए वार्षिक बजट का प्रावधान है, जिसमें ग्रामीण क्षेत्रों का भी समुचित विकास हो सके। आइए अब जान लेते हैं पंचायतों के बजट कैसे तैयार होता है। तिहत्तरवें संविधान संशोधन के तहत पंचायतों को 29 कार्य सौंपे गए हैं। पंचायतों को सौंपे गए 29 कार्यों में वार्षिक बजट बनाना भी एक मुख्य कार्य है। ग्राम पंचायत द्वारा बनाए जाने वाले वार्षिक बजट को पंचायत बजट कहा जाता है। पंचायत बजट पर विचार विमर्श की सिफारिश कर ग्राम सभा का कार्य निर्धारित किया जाता है। बजट एवं पिछले साल का विभिन्न कार्यों पर किए गए खर्च पर चर्चा ग्राम सभा में करने का प्रावधान है। इस बजट के माध्यम से पंचायत के सभी कार्यों एवं प्राप्तियों का आकलन किया जाता है। यह बजट इसलिए भी और भी महत्वपूर्ण हो जाता है क्योंकि इस बजट का इस बजट का प्रस्ताव ग्राम सभा के माध्यम से किया जाता है, जिसमें ग्राम सभा के सदस्यों की भागीदारी होती है। इसके साथ ही ग्राम सभा के सदस्यों को वित्तीय वर्ष की शुरुआत में विकास कार्यों की जानकारी लेने का पूरा अधिकार है। अब जान लेते हैं कि पंचायत यानी कि ग्राम पंचायत संस्थाओं को मुख्यतः तीन तरह से धन की प्राप्ति होती है। सबसे पहले बात सरकार की ओर से होने वाले धन की प्राप्ति की, इसमें सबसे पहले वार्षिक बजट के रूप में, उसके बाद फिर योजनाओं के रूप में पैसे की मुहैया होती है। वार्षिक बजट में केंद्र और राज्य दोनों बजट का मुहैया कराती है। ग्राम पंचायतों को विकास कार्य के लिए केंद्र सरकार केंद्रीय वित्त आयोग की सिफारिश के आधार पर बजट तैयार करती है। इस बजट की धनराशि सीधे ग्राम पंचायतों के खाते में जमा हो जाती है। अब बात करते हैं राज्य में प्राप्त होने वाली धनराशियों के बारे में। पंचायतों के लिए प्राप्त वित्तीय संस्थान सुनिश्चित करती है। इसके लिए संविधान के अनुच्छेद 243 एक में राज्य वित्त आयोग का गठन करने की व्यवस्था की गई है। राज्य वित्त आयोग समय समय पर पंचायती राज संस्थानों की आर्थिक स्थिति की समीक्षा कर राज्य में संचित निधि के विभिन्न पंचायत संस्थाओं को धन का आवंटन करती है। इसके बाद से सांसद और विधायकों की निधि से भी धनराशि का मुहैया पंचायतों को कराया जाता है। अन्य स्रोतों के माध्यम से भी धनराशि जैसे कि ग्रामीण विकास, कृषि विभाग एवं अन्य विभागों से भी सहायता ग्राम पंचायतों की दी जाती है। अब हम जानते हैं कि योजनाओं के द्वारा कितनी धनराशि और किस तरह से धनराशि पंचायतों को दी जाती है। ग्राम विकास और जन कल्याण से संबंधित ग्राम एवं राज्य प्रायोजित अनेक योजनाएं पंचायतों द्वारा संचालित की जाती है। इन योजनाओं का प्रावधान केंद्र और राज्य सरकारें अपनी बजट से करती है, जैसे कि मनरेगा यानी कि महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम, उसके बाद से राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन, सर्व शिक्षा अभियान, स्वस्थ भारत स्वच्छ भारत मिशन जो कि ग्रामीण क्षेत्रों में चलाया जाता है, राष्ट्रीय ग्रामीण आजीविका मिशन, केंद्र व राज्य सरकार द्वारा प्रायोजित ये योजनाएं हैं जो कि ग्रामों के द्वारा चलाई जाती है। सभी राज्यों में जिला परिषद सबसे ऊपरी पंचायत निकाय है। शासन की दृष्टि से जिला सबसे महत्वपूर्ण इकाई है। केंद्र या राज्य सरकारों से चलकर सभी योजनाओं का क्रियान्वयन जिले स्तर पर किया जाता है। इसके बजट का भी जो वितरण है वो ब्लॉक और ग्राम पंचायतों में होता है। आइए अब जान लेते हैं पंचायतों में बजट का निर्धारण किस तरह से होता है। जिला परिषद को बजट का पाँच प्रतिशत की राशि दी जाती है। इसके बाद से पंचायत समितियों को उस बजट का बीस प्रतिशत का हिस्सा दिया जाता है। इसके बाद ग्राम पंचायतों को शेष राशि यानी कि पचहत्तर प्रतिशत की राशि दी जाती है। अब बात कर लेते हैं ग्राम पंचायतों के मिलने वाले धन के बारे में। तो पंचायतें आज भी सरकारी बजट और अनुदान पर निर्भर है, इसलिए तिहत्तरवें संविधान संशोधन में पंचायतों को वित्तीय स्वायत्तता की कमी को पूरा करने के लिए स्थानीय कर के माध्यम से राजस्व जुटाने की शक्ति प्राप्त है। तो अब हम जान लेते हैं कि वो कौन-कौन सी ऐसी शक्तियां हैं जिसके माध्यम से ग्राम पंचायत जो है खुद पैसे जम जुटा सकती है। सबसे पहले बात संपत्ति कर के रूप में ग्राम सभा की जमीन व तालाबों को पट्टे पर देकर यह कर की वसूली कर सकता है। उसके बाद सार्वजनिक शौचालय पर भी वह कर लगाई जाती है यदि इसकी सफाई का काम ग्राम पंचायत करती है तो। बाजारों पर कर, पंचायत ग्राम पंचायत के अधीन लगने वाले हाट बाजारों में भी यह काम किया जाता है कर के रूप में। उसके बाद जल कर, यदि ग्राम पंचायत जल की व्यवस्था करती है तो वो उस पर भी टैक्स लगा सकती है। आपको बता दें कि ग्राम पंचायत हाट बाजार मेला आदि से राजस्व की वसूली कर सकता है, लेकिन अभी तक प्रावधान व्यवहारिक रूप से नहीं हो सका है। इस संबंध में सरकार द्वारा नियमावली नहीं बनाई गई, जिस कारण कर लगाने का अधिकार व्यवहारिक रूप से धारण नहीं कर सका। संक्षेप में कहें तो पंचायतें अपनी वित्तीय व्यवस्था के लिए ज्यादातर सरकारी अनुदान और योजनाओं पर निर्भर रहती है, जबकि पंचायती राज अधिनियम में पंचायतों को अपने क्षेत्र के अंतर्गत विभिन्न प्रकार के टैक्स वसूलने का अधिकार है। जागरूकता व राजनैतिक इच्छा शक्ति के अभाव के कारण पंचायत प्रतिनिधि इसे वसूलने की रुचि नहीं लेते हैं, जबकि सुदृढ़ आर्थिक व्यवस्था के लिए पंचायतों द्वारा लगाए जाने वाले कर को और अधिक कारगर बनाने की जरूरत है। आपको बता दें कि पंचायतों को कोई निश्चित राशि नहीं दी जाती है, लेकिन समय-समय पर पैसे कम होने पर या फिर विशेष स्थिति में केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा वित्तीय बजट की जरूर दी जाती है, जैसे कि हमने कोरोना महामारी के दौरान देखा। Bihar और Panchayat से जुड़ी हुई और भी ऐसे ही खबरों के लिए बने रहें Bihari news के साथ। मुझे दीजिए इजाजत, धन्यवाद।